सचिवालय में ग्रुप बी की गस्टेड ऑफिसर की पोस्ट। जी हां, हम लोग बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा हाल ही में जारी किए गए समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी की वैकेंसी के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि विगत छह से सात वर्षों में समीक्षा अधिकारी पद को लेकर इतनी बड़ी संख्या में वैकेंसीज नहीं देखने को मिली थी। अब इस बार चूंकि इसकी वैकेंसी भी ज्यादा है, पुनश्च इसके और भी ज्यादा बढ़ने की संभावना है, ऐसे में इसकी तैयारी को लेकर आप लोगों के तमाम सारे कमेंट्स, तमाम सारे शंकाएं और संदेह हमें प्राप्त हो रहे थे, जिनका समाधान हम लोग अपने अगले कुछ वीडियो में क्रमवार तरीके से करेंगे। आज के इस वीडियो का मकसद इन्हीं एक प्रश्न को सॉल्व करना है जो कि संबंधित है कि क्या Lucent और घटनाचक्र की पुस्तकों से हम लोग इस एग्जाम की संपूर्ण और समग्र तैयारी कर सकते हैं, यह इस एग्जाम के तैयारी में कितनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग इसी पर तफसील से पड़ताल कर रहे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये जो RO/ARO का एग्जाम है, देखिए इसमें अगर हम लोग सोचें कि घटनाचक्र और Lucent की क्या भूमिका है, इसको समझने के लिए हमें सबसे पहले समझना होगा कि यूपीपीएससी के इस एग्जाम की वास्तव में प्रकृति क्या है, यानी नेचर क्या है। यदि ये आप समझ जाएंगे तो ये समझना थोड़ा और आसान रहेगा। जब हम लोग इसके नेचर पे आते हैं तो यहां पे हमें समझ में आता है कि दरअसल ये यूपीपीएससी का एक ऐसा एग्जाम है जो कई बार यूपीपीएससी के प्री एग्जाम यानी पीसीएस प्री एग्जाम, अपर पीसीएस के भी एग्जाम से महंग, ज्यादा कठिन हो जाता है। उसका कारण है इसकी प्रकृति, ये कुछ अलग किस्म की इसकी प्रकृति है। प्रकृति क्या है, उसमें दो तत्व बहुत महत्वपूर्ण हैं, जिसमें सबसे पहला है कि यहां पर आप स्पेशली देखेंगे जो आपका 2021 का पेपर था या फिर इससे पहले 2016 का जो दोबारा पेपर हुआ था उसमें, तो यहां पर दो बातें प्रमुखता से सामने आएंगी। पहला ये कि फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस इस एग्जाम में काफी पूछे जाते हैं, जो कि पीसीएस प्री में उतनी ज्यादा संख्या में नहीं होते हैं। एक तो ये प्रमुख बात है। फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन मतलब ऐसे क्वेश्चन जिनको केवल रटने की ही गुंजाइश होती है, उनमें समझने वाला कुछ खास ऐसा होता नहीं है। तो ये प्रश्न हम लोगों के लिए थोड़े ज्यादा कठिन हो जाते हैं, क्योंकि आमतौर पर रटने के लिए आपको एक तो कई बार रिवीजन चाहिए, पर्याप्त समय चाहिए उसके लिए, वो संभव हो नहीं पाता है, इस वजह से ये प्रश्न थोड़े मुश्किल हो जाते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात यहां पे आती है कि ये जो रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, रिपीटेड क्वेश्चंस भी RO/ARO की परीक्षा में ठीक-ठाक मात्रा में पूछे जाते हैं। हालांकि ये पिछले कुछ वर्षों में कम हुए हैं, इनकी संख्या जहां 2016-17 में आप देखेंगे तो 60% तक पेपर प्रीवियस ईयर से छप जाता था, अब ऐसा कम देखने को मिलता है, लेकिन फिर भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इसकी यदि हम लोग बात करें तो यहां पर 40% प्रश्न लगभग अभी भी आपको रिपीटेड क्वेश्चन यानी प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्नों से ही मिल जाते हैं। ये दो इस एग्जाम की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है। यही कारण है कि यहां पर फैक्ट बेस्ड नॉलेज के लिए जो सबसे अच्छी बुक होती है वो है Lucent, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पीवाईक्यूज के अध्ययन के लिए जो सबसे अच्छी बुक होती है वो है घटनाचक्र या घटनाचक्र की ही प्रकृति की अन्य बुक पुस्तकें, चाहे वो आपके कंपटीशन यूथ वाली पुस्तक हो या कोई भी और हो। मैं किसी एक पर्टिकुलर ब्रांड को नहीं प्रमोट कर रहा हूं, बल्कि मैं ये कहना चाह रहा हूं कि इस प्रकार की जो भी बुक्स हैं, तो घटनाचक्र की जो पुस्तकें हैं ये निश्चित तौर पे इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये सर्वाधिक चर्चित, सर्वाधिक ट्रस्टेड बुक हैं, जिन पर विगत वर्षों में कई सारे टॉपर्स ने इन पर अपना भरोसा जताया है। तो एक बात तो यहां से निकलकर सामने आ रही है कि ये दोनों बुक्स ऐसी हैं जिनको करना तो जरूरी है, लेकिन समस्या ये हो जाती है कि लोगों के मन में ये भ्रांति उत्पन्न हो गई है कि वास्तव में केवल यदि इन्हीं को पढ़ लिया जाए, जैसा कि आपको कई सारी स्ट्रेटजीज यूट्यूब पे मिल जा रही होंगी कि तीन महीनों में, दो महीनों में कैसे प्री निकालें, और उसमें इस बात को स्पष्टता से उल्लेख किया जाता है कि आप Lucent और घटनाचक्र ही पढ़कर कर लीजिए। मेरा ये मानना है कि ऐसा आप हर विषय के साथ मत कीजिएगा। कुछ ऐसे विषय हैं जहां पर आप केवल यही कर लेंगे तो काम चल जाएगा, परंतु हर विषय में ऐसा करना आपके लिए कठिन होगा। कठिन इसलिए होगा क्योंकि यहां से प्रश्न फिर नहीं बनेंगे। दरअसल इस पूरी तैयारी का कुछ मुख्य आधार होते हैं, उनको आपको स्टैंडर्ड बुक से करना ही करना है। उसके अलावा जो subjects हैं उनको आप Lucent और घटनाचक्र जैसी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की पूर्वावलोकन नाम से आती है उससे आप इसको कर सकते हैं। अब देखिए इस एग्जाम के नेचर पर हम लोगों ने बात कर ली, उसके बाद यदि हम लोग देखें कि यहां पर Lucent की जो बुक है, Lucent की सामान्य ज्ञान की ब्लू कलर की बुक आती है, आप लोगों को पता ही है, हिंदी में ब्लू कलर की और इंग्लिश में येलो कलर की। तो जो Lucent की बुक होती है वो आप समझ लीजिए कि जो लास्ट टाइम के रिवीजन के लिए आप जब भी कुछ पढ़ रहे हैं, मान लीजिए कोई भी विषय आप पढ़ रहे हैं, उसको एक बार Lucent से जरूर पढ़ लीजिए, उसमें अंडरलाइन कर लीजिए। लास्ट टाइम के रिवीजन के लिए बेस्ट बुक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। Lucent लास्ट टाइम के रिवीजन के लिए तो महत्वपूर्ण है ही, साथ में कई ऐसी स्टैंडर्ड बुक्स होती हैं जहां पर आपको फैक्चुअल डेटा कम दिया रहता है या नहीं दिया रहता है, वहां पर भी Lucent को पढ़ना आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा, क्योंकि ये एक तो लास्ट टाइम रिवीजन के लिए इंपॉर्टेंट है, दूसरी फैक्ट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसके लिए भी Lucent आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाती है। और इसके अलावा यदि देखें तो जितने भी रटने वाले फैक्ट्स हैं उनको वास्तव में हम लोग स्टैंडर्ड बुक्स में बार-बार उस पेजेस पे जा करके पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। ऐसे में Lucent पतली सी है, एक यदि आप कोई भी पोर्शन मान लीजिए पॉलिटी का ही उठाते हैं तो उसमें आपको बहुत ज्यादा पेजेस नहीं करने हैं बार बार, इस वजह से इसको रिविज, रिवाइज, रिवीजन करना थोड़ा आसान हो जाता है और इस कारण से जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं वो आपके तैयार हो जाते हैं, जो कि आरओ के परीक्षा की सबसे महत्वपूर्ण डिमांड में से एक है। बात करते हैं जरा घटना चक्र पर, और घटना चक्र पर जब हम लोग बात करते हैं तो यहां पर समझते हैं कि इसमें दरअसल जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, इसमें दिए गए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ना केवल उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराते हैं बल्कि उसमें दिए गए व्याख्या अपने आप में कई अन्य प्रश्नों की भी प्रैक्टिस करा देते हैं। इसी कारण से ये पब्लिकेशन अपनी इस पूर्वावलोकन सीरीज के माध्यम से ही इतने चरम पर पहुंच गया। तो यदि हम लोग देखें कि यहां पर हमें क्या फायदा मिलता है, तो पहली बात कि हम लोग पीवाईक्यूज यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस से अवगत हो जाते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि इससे हम लोग प्रश्नों की एक तो प्रकृति समझ में आ जाती है कि किस प्रकार के प्रश्न RO ARO की परीक्षा में पूछे जाते हैं, वो हमें समझ में आ जाता है। दूसरी बात कि इसका जो भी हमें इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है, मान लीजिए कि आप कोई चैप्टर पढ़ रहे हैं, उस चैप्टर को आप बुक से पढ़ने के बाद आप उसकी घटना चक्र यदि कर लेंगे तो वो आपके लिए काफी अच्छे से तैयार हो जाएगा। ये दोनों सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता है Lucent और घटना चक्र की। क्या ऐसा सभी विषयों में करना लाभकारी सिद्ध होगा? तो ऐसा सभी विषयों में जरूरी नहीं है, स्पेशली ऐसे सब्जेक्ट्स जैसे मान लीजिए आपका मॉडर्न हिस्ट्री हो गया, इंडियन ज्योग्राफी हो गया, या फिर करंट अफेयर्स हो गया, कई सारे ऐसे यूपी स्पेशल हो गया, ये सभी सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिसमें केवल इन पर ही डिपेंड नहीं रहा जा सकता है। इस वजह से यहां पर हम लोग कुछ प्रमुख विषय हैं जिनको यदि हम लोग केवल घटनाचक्र और Lucent से कर लेंगे तो वो भी अपने आप में सफिशिएंट माना जाएगा। तो केवल Lucent और घटनाचक्र से करने वाले विषय वो कौन से हो सकते हैं जिससे हम लोग केवल Lucent और घटनाचक्र पर बात करके, यानी Lucent और घटनाचक्र को कवर करके हम लोग तैयारी कर सकते हैं। उनमें सबसे पहला नाम जो हमारे सामने आता है वो आता है साइंस का। यानी साइंस का एक पोर्शन ऐसा है जिसमें Lucent अपने आप में शानदार है और घटनाचक्र उसमें जो भी कमियां रहती हैं उसको घटनाचक्र पूरा कर देता है। उसकी व्याख्याएं न केवल पूछे गए प्रश्नों पर आधारित होती है बल्कि वो कई अन्य प्रश्नों को भी सॉल्व करा देती हैं। इस वजह से वो अपने आप में एक समग्र तैयारी के लिए पर्याप्त होती हैं और दिए गए समय के हिसाब से वो आपके लिए समीचीन भी है कि आप घटनाचक्र और Lucent से ही उसे तैयार कर लें। साइंस के बाद यदि हम लोग बात करें तो यहां पर एक विषय आता है इकोनॉमी। इकोनॉमिक्स का पोर्शन दरअसल आपके एग्जाम में है ही कम, यानी आपको बहुत ज्यादा अंक का यहां पर वेटेज नहीं होता है। इस कारण से ये इकोनॉमी का जो पोर्शन है इसमें आप समझिए कि ये जो इकोनॉमी में यदि आप Lucent घटनाचक्र के साथ में Lucent से आप इसके बेसिक्स कर सकते हैं, घटनाचक्र से इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कुछ देख सकते हैं जो कि अक्सर पूछे जाते हैं। उसके अलावा यहां पर एक आर्थिकी करके बुक आती है घटना चक्र की ही, जो कि आपके एग्जाम के नजदीक आने पर ही आती है। उस बुक से भी आप इसको तैयार कर सकते हैं, उससे आपकी इकोनॉमी अपने आप में पूरी तरीके से तैयार हो जाएगी। इसके अलावा यदि हम लोग देखें तो वर्ल्ड ज्योग्राफी भी दरअसल एक ऐसा ही विषय है जिसको आप लोग Lucent और घटनाचक्र से ही तैयार कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर भी एक तो वेटेज कम है, दूसरी बात प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी प्रश्न पूछे जाते हैं और जो फैक्ट्स जनरली पूछे जाते हैं वो आपके Lucent में भी काफी हद तक कवर हो सकते हैं। ये तीन प्रमुख विषय ऐसे हैं जिनको आप लोग केवल Lucent और घटनाचक्र से तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा की यदि हम लोग बात करें तो आपको कुछ ना कुछ स्टैंडर्ड बुक्स अथवा कोई नोट्स अथवा किसी भी और स्रोत से जिससे भी आप उसका अध्ययन कर रहे हैं उससे आप इसे तैयार कर सकते हैं। बाकी विषयों में आप चाहें, आपको यह तो समझना आवश्यक ही है कि Lucent और घटनाचक्र आपके लिए वास्तव में सभी विषयों के लिए ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमने जो बात की है वो ये कि केवल इसी को पढ़ना वो किन विषयों के लिए जरूरी है, तो वो केवल यही विषय जरूरी है। इसके अलावा Lucent और घटनाचक्र आपको एज अ होल तो पढ़नी ही है। इस एग्जाम की डिमांड ये है, और फैक्चुअल क्वेश्चंस आते हैं, रिपीटेड क्वेश्चंस आते हैं, इस वजह से Lucent और घटनाचक्र की पूर्वावलोकन सीरीज आप लोग जरूर से सॉल्व कर लें, इससे आपको प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इससे संबंधित किसी और भी सलाह या समाधान के लिए आप हमें मैसेज कर सकते हैं, उसका रिप्लाई के तौर पर हम लोग या तो किसी वीडियो के माध्यम से आपके सामने आ रहे होंगे, अन्यथा मैसेज के माध्यम से आपको उसका रिप्लाई दे दिया जाएगा। और यदि आप हमारे RO/ARO के कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं जो कि ऑलरेडी हमारे ऐप पर अवेलेबल हैं, तो प्ले स्टोर से आप InFocus Civil Academy नाम का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर आप हमारे कोर्सेज को, उसकी डेमो क्लासेस को विजिट कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।